और News nation से मुख्तार अब्बास नकवी ने कहा, दीदी Get Well Soon. जी हां, चुनाव आयोग ने जांच के आदेश यहां पर दिए हैं, ये भी उनके जरिए बताया गया है। सब दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा, मुख्तार अब्बास नकवी के जरिए ये कहा गया है।
पश्चिम बंगाल के चुनाव में Mamata Banerjee घायल हो गई हैं, लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि Z+ की उनकी सिक्योरिटी थी, बावजूद इसके उनके ऊपर अटैक कैसे हुआ। नकवी जी हमारे साथ हैं। सर, TMC के लोग कह रहे हैं कि बीजेपी के लोगों ने हमला करा दिया Mamata Banerjee के ऊपर।
<clears throat> देखिए, मेरी तो सबसे पहले यही प्रार्थना है कि ममता दीदी Get Well Soon, जल्दी से जो है वो स्वस्थ हों और स्वस्थ होकर के फिर से चुनाव के मैदान में अपने जिस रूप में रहती हैं उस रूप में रहें। जहाँ तक सवाल है उसके पीछे का क्या कारण था, क्यों वो गिरी, क्यों नहीं गिरी, चुनाव आयोग भी इस बारे में जानकारी ले रहा है। जो कुछ भी है जांच उसमें सामने आएगी। मुझे लगता है इस पर बहुत ज़्यादा तू तू मैं मैं की ज़रूरत नहीं है।
सर, लेकिन महत्वपूर्ण सवाल ये है कि हमारी टीम भी वहाँ पर थी जहाँ पर वो प्रचार कर रही थी, कई लोगों से बातचीत हुई, अलग अलग बयान आ रहे हैं। वो हॉस्पिटल में एडमिट हैं, वो कह रही हैं कि उनको चोट लगा है, लेकिन सेंटर की तरफ से ये कहा गया कि उनको और सिक्योरिटी चाहिए तो दिया जाएगा, लेकिन इतनी हैवी सिक्योरिटी में कोई कैसे घुस सकता है?
इसीलिए हमने कहा ना कि दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, सच्चाई सामने आ जाएगी, क्या गड़बड़ जाला हुआ है वो भी पता लग जाएगा। अभी अगर उनको सचमुच चोट है तो हमारी तो यही प्रार्थना है कि वो जल्दी ठीक हो।
मेरा आखिरी सवाल सर, आपको क्या लगता है कि सिंपैथी गेन करने के लिए Mamata Banerjee ने ये कुछ किया है कि क्योंकि आपको लगता है कि बहुत टफ कंपटीशन बीजेपी दे रही है?
देखो भैया, ये क्या गेन करने के लिए दिया है वो तो पता लग जाएगा रिजल्ट जब आएगा, तो गेन होगा कि लूज़ होगा।
चलिए, तो Mamata Banerjee जल्दी ठीक हों यही बीजेपी कामना कर रही है, लेकिन चुनाव में कौन किस पर भारी पड़ेगा ये 2 मई को पता चलेगा। वीडियो जर्नलिस्ट अतुल के साथ रविकांत राय, News nation, दिल्ली।